हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के अंदर। दोस्त, हम हमेशा से ही जीके से जुड़ी जानकारी आपके लिए लेकर आते रहते हैं और आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि जोधपुर की स्थापना किसने की थी। इसके अलावा दोस्तों, संबंधित प्रश्नों के बारे में भी बात करेंगे जो कुछ इस तरह से हैं। जोधपुर को दूसरे किस नाम से जाना जाता है, जोधपुर का कुल क्षेत्रफल कितना होता है, जोधपुर की कुल जनसंख्या कितनी होती है, जोधपुर की स्थापना कब हुई थी आदि सभी प्रश्नों के बारे में हम इस वीडियो में आपको अच्छी तरह से समझाने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। दोस्ती, अधिक समय न लेते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जोधपुर की स्थापना किसने की थी। तो ऑप्शन ए है Rao Chandrasen, option B Rao Maldev, option C Sur Singh, option D Rao Jodha. अगर आपको उत्तर के बारे में पता हो तो उत्तर कमेंट में लिखकर हमें बता दें। अगर आपको उत्तर के बारे में नहीं पता है तो क्वेश्चन को एक बार फिर से सुनिए। जोधपुर की स्थापना किसने की थी? Option A Rao Chandrasen, option B Rao Maldev, option C Sur Singh, option D Rao Jodha. अगर आपको इसके उत्तर के बारे में पता हो तो उत्तर कमेंट में लिखें। अगर आप उत्तर के बारे में नहीं जानते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो को पूरा देखते रहें। दोस्तों, आपको बता दें कि जोधपुर भारत के राज्य राजस्थान का एक जिला है और इसकी स्थापना की अगर बात की जाए तो राठौड़ कबीले की एक मुखिया थे जिनका नाम राव जोधा था। इन्होंने ही जोधपुर की स्थापना की थी और यह आज आपको पता होना चाहिए। जोधपुर का मेहरानगढ़ दुर्ग जो है उसे भी बनवाने के रूप में राव जोधा को जाना जाता है। आपको बता दें कि जोधपुर की स्थापना 12 मई चौदह ईस्वी में की गई थी और आज यह प्रश्न कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। दोस्तों, जोधपुर जो है उसे सूर्य नगरी के नाम से भी जाना जाता है और कई बार यह परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। आपको बता दें कि जोधपुर को ब्लू सिटी भी कहा जाता है। दोस्तों, आपको बता दें कि जोधपुर का कुल क्षेत्रफल 22,850 वर्ग किलोमीटर होता है और वहीं पर जनसंख्या की बात करें तो यह लगभग दस लाख तैतीस हजार नौ सौ अठारह है। तो इस तरह से दोस्तों जोधपुर से जुड़ी कुछ जानकारी होती है। इसके अलावा दोस्तों अब बढ़ते हैं हम क्वेश्चनों की ओर जो कुछ इस तरह से हैं। जोधपुर की स्थापना किसने की थी? Option A Rao Chandrasen, option B Rao Maldev, option C Sur Singh, option D Rao Jodha. अगर आपको उत्तर के बारे में पता हो तो उत्तर कमेंट करना। वैसे अभी तक आपको उत्तर के बारे में पता चल गया होगा तो उत्तर कमेंट में कर दो। अगर आप उत्तर के बारे में नहीं जानते हैं तो क्वेश्चन को एक बार फिर से सुनिए। जोधपुर की स्थापना किसने की थी? Option A Rao Chandrasen, option B Rao Maldev, option C Sur Singh, option D Rao Jodha.
अगर आपको उत्तर के बारे में नहीं पता है तो आपको बता देते हैं कि जोधपुर की स्थापना ऑप्शन डी राव जोधा ने की थी। क्वेश्चन को एक बार फिर से सुनिए, जोधपुर की स्थापना किसने की थी, यह हमारा प्रश्न है और इसका सही उत्तर होता है राव जोधा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? अगर आपको उत्तर के बारे में पहले से पता है तो उत्तर कमेंट में कर दें। अगर आप उत्तर के बारे में नहीं जानते हैं तो आपको बता देते हैं कि इसका सही उत्तर सूर्य नगरी और ब्लू सिटी होता है। क्वेश्चन को एक बार फिर से सुने, जोधपुर को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर है सूर्य नगरी और ब्लू सिटी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर का कुल क्षेत्रफल कितना है? अगर आप उत्तर के बारे में पहले से जानते हैं तो उत्तर कमेंट भी करें। अगर आप उत्तर के बारे में नहीं जानते हैं तो आपको बता देते हैं कि जोधपुर का कुल क्षेत्रफल 22,850 वर्ग किलोमीटर है, जिसके बारे में हमने आपको पहले भी इस वीडियो में बताया है। क्वेश्चन को एक बार फिर से सुने, जोधपुर का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो इसका सही उत्तर होता है 22,850 वर्ग किलोमीटर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर की कुल जनसंख्या कितनी है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होता है दस लाख तैतीस हजार नौ सौ अठारह। क्वेश्चन को एक बार फिर से सुने, जोधपुर की कुल जनसंख्या कितनी है? तो इसका सही उत्तर होता है दस लाख तैतीस हजार नौ सौ अठारह कुल जनसंख्या होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर की स्थापना कब हुई थी, जिसके बारे में आपको पता होना जरूरी है। तो आपको बता देते हैं कि इसका सही उत्तर 12 मई चौदह ईस्वी में हुई थी। क्वेश्चन को एक बार फिर से सुनिए, जोधपुर की स्थापना कब हुई थी, यह हमारा प्रश्न है और इसका सही उत्तर होता है 12 मई चौदह ईस्वी के अंदर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर की स्थापना कराने वाले राव जोधा कौन थे? अगर आपको इसके बारे में पता हो तो उत्तर कमेंट में कर देना। अगर आप उत्तर के बारे में नहीं जानते हैं तो आपको बता देते हैं कि उत्तर के बारे में पहले जानें और फिर हमें कमेंट में बताएं कि राव जोधा कौन थे। तो इस तरह से दोस्तों हमने इस वीडियो में आपको यह अच्छी तरह से समझाने का प्रयास किया है कि जोधपुर की स्थापना किसने की थी। इसके अलावा दोस्तों हमने संबंधित प्रश्नों के बारे में भी बात की है जो कुछ इस तरह से हैं। जोधपुर को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? जोधपुर का कुल क्षेत्रफल कितना है? जोधपुर की कुल जनसंख्या कितनी है? जोधपुर की स्थापना कब हुई थी? आदि सभी प्रश्नों के बारे में हमने इस वीडियो में आपको अच्छी तरह से समझाने का प्रयास किया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।